Hello children, good morning all of you. स्वागत है आप सभी का मेरी कक्षा में। तो प्यारे बच्चों, इस कक्षा के अंदर हम पढ़ेंगे कक्षा पाँच अंग्रेजी की बुक MARIGOLD की फर्स्ट यूनिट। और इस फर्स्ट यूनिट के अंदर सबसे पहले एक बहुत ही प्यारी सी कविता है और उस कविता का नाम है ICE-CREAM MAN। जैसा कि आप देख रहे हैं ICE-CREAM MAN, ये बड़ा सा एक अम्ब्रेला है गोल गोल, और इसके नीचे ये खड़ा हुआ है एक आइसक्रीम बेचने वाला। इसी का नाम ICE-CREAM MAN है। और ये इसका डब्बा है, इस डब्बे के अंदर आइसक्रीम रखी हुई है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कुछ कोल्ड ड्रिंक यानी ठंडी मीठी पीने की बोतलें रखी हुई है। ये भी आइसक्रीम ही है एक तरह की, लेकिन ये लिक्विड बेस में है और ये भी पीने के काम में आती है। और ये आप देख रहे हैं ये छोटे-छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे और आइसक्रीम के लिए चारों ओर इसके चिपके हुए हैं। तो प्यारे बच्चों, अब आप मुझे बताइए कि गर्मियों के मौसम में जो सबसे अच्छी चीज़ बच्चों को लगती है वो क्या है? तो बिल्कुल समझ गए आप, यानी गर्मियों के मौसम में बच्चों को सबसे अच्छी चीज़ जो लगती है खाने में, जो ठंडी होती है, जो मीठी होती है और मलाईदार होती है और खाने में बहुत ही आश्चर्यजनक होती है, वो है आइसक्रीम। और ये सबकी फेवरेट है, सबकी फेवरेट ट्रीट होती है। और specially on a hot summer day, जब गर्मियों का कोई बहुत ज़्यादा गर्म दिन हो। इसके अलावा हर व्यक्ति यानी हर छोटा बच्चा जिस आदमी को सबसे ज़्यादा पसंद करता है वो होता है ICE-CREAM MAN, यानी आइसक्रीम बेचने वाला व्यक्ति। तो प्यारे बच्चों, यहाँ एक छोटी सी राइम आपके लिए है जो आइसक्रीम के बारे में, आइसक्रीम की बच्चों के प्रति जो ललक है उसको दिखाने वाली ये छोटी सी कविता है। तो आइए इसको हम पढ़ते हैं। तो बहुत ही लय के साथ आप पढ़िए। When summer is in the city and bricks a blaze of heat, the ICE-CREAM MAN with his little cart goes trundling down the street. अब क्या है कि when summers in the city, यानी शहर के अंदर जब गर्मी पड़ती है, जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही होती है, and brick is a blaze of heat, और मकान भी, मकानों के अंदर भी गर्मी की लपटें उठ रही होती है। ब्लेज का मतलब होता है लपट।
ज्वाला, यानी आग की जो लपट होती है वो ब्लेज कहलाती है, हीट यानी गर्मी, यानी गर्मी की ज्वालाएँ जब उठती है, यानी ईंटें भी गर्म हो जाती है दीवारों की। तब the ice cream man with his little cart goes trundling down the street. तब ऐसे मौसम के अंदर एक आइसक्रीम बेचने वाला अपनी लिटिल कार्ट को लेकर के, छोटी सी गाड़ी को लेकर के उसको घुमाता हुआ गलियों में घूमता है, टंडलिंग करता है। टंडलिंग का मतलब, टंडलिंग का मतलब होता है एक छोटी गाड़ी जिसमें छोटे छोटे पहिए होते हैं, जो चौड़े चौड़े होते हैं, उसको धके-, धकेलता हुआ जब वो चलता है, इसी को हम कहेंगे टंडलिंग करता है। अब देखिए तब क्या होता है, बेनीथ his round umbrella, और उसके पास गर्मी से बचने के लिए एक गोल गोल बड़ी सी खूबसूरत सी अम्ब्रेला होती है, रंग बिरंगी, एक बड़ी बड़ा सा छाता होता है, और उस छाते के नीचे क्या रख रखा है उसने, ओ what a joyful sight, अरे कितना आनंददायक दृश्य है। बच्चों के लिए तो वो वास्तव में ही स्वर्ग है। और किस चीज़ का आनंददायक दृश्य है, किस चीज़ को देखना बहुत ही आनंददायक है, और वो है to see him fill the cones. जो कॉर्न होते हैं उनमें जब वो भरता है विद माउंट्स, ढेर के ढेर, of cooling brown and white, यानी सफ़ेद रंग की और ब्राउन कलर की, यानी वाइट कलर की और ब्राउन कलर की आइसक्रीम जब वो भरता है कॉर्न के अंदर, तो उस दृश्य को देखते ही हमारी, हमारा मन तृप्त हो जाता है और बिल्कुल आइसक्रीम खाने की हमारी इच्छा जोर मारने लगती है। हमको बहुत अच्छा लगता है कि कब हाथ में आएगी आइसक्रीम, ये कौन, और कब गर्मी से हमको राहत मिलेगी, क्योंकि वो ठंडी और मीठी होती है और इसके फ्लेवर भी हैं, यानी वो जो है अलग-अलग फ्लेवर की, अलग-अलग खुशबुओं की, हाँ, जो है आइसक्रीम रखता है। जैसे वनीला है, चॉकलेट है, स्ट्रॉबेरी है, तो तीन तरह के फ्लेवर उसके पास हैं आइसक्रीम के। आपको जैसी चाहिए वैसी आप ले जाओ, वैसी ही आप खा लो। और खूब गा गा के भी बेचता है वो कि ठंडी मीठी ले ले, ये आइसक्रीम ले ले, तो इस तरह वो गीत गा गा करके भी बेचता है। तो वनीला, चॉकलेट, स्ट्रॉबेरी, तीन तरह के फ्लेवर हैं उसके पास। इसके अलावा और भी चीज़ है उसके पास बेचने के लिए, और वो है और चिली थिंग्स टू ड्रिंक, उसके पास ठंडी चीज़ें भी है पीने वाली, यानी खाने वाली आइसक्रीम के अलावा पीने वाली बोतल भी है उसके पास। From bottles full of frosty fizz, यानी बॉटल्स हैं उसके पास जिसमें ठंडे ठंडी चीज़ें भरी हुई है, ठंडी खाने की चीज़, पीने की चीज़ उसमें भरी है और वो किस तरह है, उसमें बुलबुले उठ रहे हैं, फ्रॉस्टी फ्रीज है, यानी बिल्कुल ठंडी है, बर्फ़ की तरह, और बुलबुले उठते हैं उसमें, हिसिंग साउंड आती है। तो इस तरह की बोतल भी उसके पास है, जिसको हम कोल्ड ड्रिंक कह सकते हैं, यानी कोल्ड ड्रिंक भी है उसके पास पीने की। इसके अलावा his cart might be a flower bed of roses and sweet peach. उसकी गाड़ी को बच्चे कह सकते हैं, यानी बच्चों के लिए उसकी गाड़ी कैसी लगती है, जैसे कि वो फ्लावर बेड हो, जैसे कि फूलों की सेज हो, जिसमें गुलाब के फूल और स्वीट पीच बिछे हुए हों। The way the children cluster round, और जिस तरीके से बच्चे उसके चारों ओर उसे घेर करके खड़े हो जाते हैं, तो ऐसा लगता है कि जैसे मधुमक्खियों के छत्ते के चारों ओर मधुमक्खियाँ इकट्ठी हो गई हों। As thick as honey bees, इस तरह बच्चे उसे घेर लेते हैं जैसे हनी बीज की तरह बच्चे दिखाई देते हैं, यानी मधुमक्खियाँ का सा झुंड जो है बच्चों का दिखाई देता है। तो प्यारे बच्चों, इस प्यारी सी ब्यूटीफुल पोइम को लिखा है रचेल फील्ड साहब ने। अब इस पोइम के ऊपर आधारित कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ एक्सरसाइज है, वो भी हम यहाँ पर देखेंगे। तो ये देखिए, एक तो ये कुछ न्यू वर्ड्स हैं जो इस पोइम के अंदर हमने देखे, जैसे ब्लेज। ब्लेज का मतलब होता है ब्राइट फ्लेम और फायर, चमकीली ज्वाला या लपट या आग, फायर का मतलब आग। ट्रंडलिंग, ट्रंडलिंग का मतलब होता है मूविंग, यानी घूमना, चलना, ऑन स्मॉल ब्रॉड व्हील्स, छोटे चौड़े पहियों के ऊपर। अब उसकी गाड़ी क्या है, छोटे चौड़े पहियों के ऊपर चलती है, ट्रंडलिंग होती है स्ट्रीट के अंदर। माउंट्स, माउंट्स का मतलब हीप या पाइल, ढेर। फ्रॉस्टी फिज, फ्रॉस्टी फिज मतलब चिल्ड ड्रिंक, यानी ठंडी पीने की चीज़, चिल्ड ड्रिंक, जिसको making a hissing bubbling sound, जिसमें से हिसिंग और बुलबुले जैसी ध्वनि निकलती है। क्लस्टर, क्लस्टर का मतलब होता है गैदर राउंड, यानी इकट्ठा होना, घेर करके इकट्ठा हो जाना, ग्रुप ऑफ सिमिलर थिंग्स, या एक जैसी चीज़ों का कोई समूह। अब देखिए आप, ये कुछ क्वेश्चंस हैं यहाँ पर आपके लिए। Reading is fun, reading is fun, और ये रहा आपका पहला question, in which season is ice cream popular, यानी आइसक्रीम कौन से सीज़न के अंदर पॉपुलर होती है? तो बिल्कुल आप जानते हैं गर्मियों में, यानी समर सीज़न में। तो आप लिख सकते हैं ice cream is popular, ice cream is popular in summer season. ICE-CREAM is popular in summer season. तो ये हो गया आपका आंसर, यानी ICE-CREAM समर सीजन के अंदर पॉपुलर होती है। अब देखिए question number two, who feels joyful on seeing the ICE-CREAM man. ICE-CREAM man को देख करके जॉयफुल कौन फील करता है? तो बच्चे करते हैं। तो इसका आंसर हो गया आपका children. Children feel joyful on seeing, on, on seeing the ICE-CREAM man, ICE-CREAM man, ICE-CREAM man. यानी बच्चे ICE-CREAM man को देख करके जॉयफुल फील करते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका name the different flavours of ICE-CREAM the ICE-CREAM man has in his cart. ICE-CREAM man की कार्ट के अंदर जो डिफरेंट फ्लेवर्स हैं, फ्ले-, डिफरेंट फ्लेवर्स की जो आइसक्रीम है उनके नाम लिखने हैं आपको। तो कौन-कौन से डिफरेंट फ्लेवर्स की आइसक्रीम है उसके पास, तो वो हमने देखा उसके पास वनीला है, वनीला, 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 एक तो वनीला है और एक है उसके पास चॉकलेट, चॉकलेट, इसके अलावा strawberry, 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 strawberry are the different flavours, इसको पूरा कर दो, are the different flavours, are the different flavours of ICE-CREAM, of ICE-CREAM the ICE-CREAM man has in his cart. ये इस तरह आपका आंसर हो गया, यानी vanilla, chocolate, strawberry are the different flavours of ICE-CREAM the ICE-CREAM man has in his cart. यह तीन तरह के यहाँ पर फ्लेवर हैं। और अब देखिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये रहा आपका next question, what are the two things that the ice cream man is selling. ऐसी कौन कौन सी दो चीज़ है जो ice cream, ice cream man बेच रहा है, सेल कर रहा है। तो एक तो वो आइसक्रीम, क्या चीज़ बेच रहा है? आइसक्रीम, आइसक्रीम। और दूसरी क्या चीज़ है? कोल्ड ड्रिंक, जो बोतलों के अंदर, जिसको हम चिल ड्रिंक्स भी कह सकते हैं। तो ice cream and chill drinks, chill drinks. तो दो चीज़ बेच रहा है वो, ice cream and chill drinks. और आगे हम इसको इस तरह बढ़ा देंगे, are the two things that the ice cream man is selling. तो ये आपका आंसर हो गया। इसको पूरा इस तरह पढ़ लो आप, ice cream and chill drinks are the two things that the ice cream man is selling. तो दो चीज़ें हैं उसके पास बेचने के लिए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the ice cream man cart compare to the to in the poem. यानी आइसक्रीम की जो कार्ट है उसकी इस पोएम के अंदर किस चीज़ से तुलना की गई है, कंपेयर किया गया है। तो the ice cream cart is compared, तो लिखो इसको, the ice cream, ice cream cart, cart is compared, compared to, किससे तुलना की गई है? फ्लावर बेड से। बिल्कुल सही बताया आपने, flower bed, flower bed, flower bed of roses. तो पूरा आंसर इस तरह आप लिख सकते हैं, the ice cream cart is compare to flower bed in the poem, in the poem, यानी पोएम के अंदर आइसक्रीम कार्ट की तुलना फ्लावर बेड से की गई है। The ice cream cart is compare to a flower bed, a flower bed in the poem. तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम इतनी बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम यू, इसी यूनिट का एक और पार्ट लेकर के मैं आपके लिए आऊँगा। तब तक के लिए बने रहें मेरे साथ। हैव ए नाइस टाइम और आइसक्रीम खाते रहें। गर्मी हो तो सर्दियों में मत खाना। Thank you very much for watching.